हम लोग क्या करते हैं कि कूकर साफ कर लेते हैं लेकिन इसकी सीटी साफ करना भूल जाते हैं कभी कभी आपने सुना होगा कि कूकर फट गया यह इसी की गंदगी के कारण होता है हमने दोनों सीटी में खाने वाला बेकिंग सोडा लिया है इसके अंदर भड़ देंगे अब न नीबू डालने के बाद 10 मिनिट के लिए छोड़ देंगे उसके बाद तूस बरस लेकर इसकी सफाई करेंगे अब हमें एक येर बट लेंगे इसके अंदर डालकर रगर रगर कर साफ कर लेंगे गुमा गुमा कर चारो तरफ इसके कौनों में डाल कर इस तरह हमने दोनों सीटी साफ कर लिया है देखिए कितनी ज़्यादा गंदिगी इसमें निकल रही है अब हम इसे पानी से धुल कर साफ कर लेंगे फिर यूज करेंगे